नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। आइए आज हम सभी जानते हैं डायबिटीज़ को दूर करने के लिए कुछ एक आसान से देशी नुस्खे के बारे में। जी हाँ, डायबिटीज़ एक बहुत ही फैलता हुआ यानी कि मैक्सिमम लोगों को अब होता जा रहा है, चाहे किसी भी उम्र के लोग हों, सबको अपनी चपेट में लेता जा रहा है, ऐसा रोग है। आइए इसी के बारे में हम सभी जानते हैं कि कैसे इसको हम सभी आसानी से दूर कर सकते हैं। जी हाँ, डायबिटीज़ अब उम्र, देश एवं परिस्थितियों की सीमाओं को लांघ चुका है। इसके मरीजों का तेजी से बढ़ता आंकड़ा दुनिया भर में चिंता का विषय बन चुका है। जानते हैं कुछ देशी नुस्खे मधुमेह रोगियों के लिए, जिसे हम इंग्लिश में डायबिटीज़ भी बोलते हैं। अब आइए जानते हैं हम उन औषधियों के बारे में घरेलू जिनके सहारे आप डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले नींबू। मधुमेह के मरीज को प्यास अधिक लगती है, अतः बार बार प्यास लगने की अवस्था में नींबू निचोड़ करके पीने से प्यास की अधिकता शांत होती है। इसके अलावा दूसरी औषधि है खीरा। मधुमेह के मरीजों को भूख से थोड़ा कम तथा हल्का भोजन लेने की सलाह दी जाती है। ऐसे में बार बार भूख महसूस होती है। इस स्थिति में खीरा खा करके भूख को मिटाना चाहिए। ये आपके लिए अच्छा होता है, यानी कि डायबिटीज़ में ये आपको फ़ायदा भी करता है कंट्रोल करने में। इसके अलावा गाजर और पालक, इन रोगियों को गाजर और पालक का रस मिला करके पीना चाहिए, इससे आंखों की कमजोरी दूर होती है। इसके अलावा शलजम, मधुमेह के रोगी को तुरई, लौकी, परवल, पालक, पपीता इत्यादि का प्रयोग ज़्यादा करना चाहिए। शलजम के प्रयोग से भी रक्त में स्थित शर्करा की मात्रा कम होने लगती है। अतः शलजम की सब्जी, पराठे, सलाद इत्यादि चीज़ें स्वाद बदल बदल करके आप ले सकते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। इसके अलावा जामुन, मधुमेह के उपचार में जामुन एक पारंपरिक औषधि है। जामुन को मधुमेह के रोगी का ही फल कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि इसकी गुठली, छाल, रस और गुदा सभी मधुमेह में बेहद फायदेमंद है। मौसम के अनुरूप जामुन का सेवन औषधि के रूप में खूब करना चाहिए ताकि आप मधुमेह से बचे रहें। मधुमेह को कंट्रोल करने के लिए ये बहुत ही अच्छी औषधि है। आप सभी मधुमेह से बच सकते हैं। इन औषधियों का प्रयोग आपको निरंतरता के साथ और लंबे समय तक करना होता है, तब आपको फ़ायदा होता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए मधुमेह से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।